दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे end to end encryption की। End to end encryption बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये आपके साइंस में आता है, साइंस एंड टेक में ये ये आता है। अगर UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं आप तो ये आपके साइंस एंड टेक पोर्शन में आएगा, और नहीं तो नॉर्मल भी आपको end to end encryption के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम इसको अच्छे तरीके से समझेंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी हिट कीजिएगा, जिससे कि हमारी कोई भी नई वीडियो जब भी, भी अपलोड होगी तो सबसे पहले वो आपको मिले। अब देखिए इस वीडियो में हम लोग क्या-क्या समझेंगे। सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि end to end encryption होता क्या है। पहले इसको हम लोग देखेंगे कि end to end encryption होता क्या है, हम लोग इसके बारे में थोड़ा देखेंगे। आज के समय में इसका रिलेवेंस क्या है, मतलब अभी अचानक से ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया, उसके बारे में हम समझेंगे कि इसका रिलेवेंस अभी क्या है, इस समय कौन-कौन सी नए स्टेप्स tech companies ने लिए हैं उनके बारे में हम देखेंगे, और इसमें government agencies का क्या इन्वॉल्वमेंट है, इसको हम लोग इस तीन चीज़ों को बेसिकली हम लोग इसमें इस पूरी वीडियो में समझेंगे और अच्छे से समझेंगे। ये टॉपिक आपका पूरा रेडी हो जाएगा जब एक बार आप इसको देख लेंगे तो आपका ये टॉपिक पूरा रेडी हो जाएगा, तो इसलिए इसे मिस मत कीजिएगा। तो अभी देखिए, अभी हम लोग इसका सबसे पहले देखते हैं कि अभी रिसेंट में इसमें क्या डेवलपमेंट हुए हैं। अभी रिसेंट हम लोग डेवलपमेंट के बारे में देखते हैं। तो अभी मैं कुछ कंपनियों के नाम, मैं कुछ नाम पहले यहाँ ले ले रहा हूँ, जिससे कि जब मैं आपको आगे पढ़ाऊँगा तो आप अगर कोई आप लोगों में से नहीं जानता है किसी कंपनी के बारे में या उस, उस नाम के बारे में, तो उनको ये चीज़ नई नहीं लगेगी। तो देखिए, मैं पहले कुछ tech companies जिसका हम लोग इस पूरी वीडियो में जिक्र करेंगे उसके बारे में बता दे रहे हैं। तो एक आपका apple, इसके बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, apple कंपनी जो है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे व्हाट्सअप, Facebook, ये इनके बारे में, इनके बारे में बात होगी। अभी ये फिलहाल ये तो meta, इस, इस कंपनी का नाम meta हो गया है। तो व्हाट्सअप, Facebook के बारे में हम लोग बात करेंगे, apple के बारे में बात करेंगे, इसमें ट्विटर के बारे में बात करेंगे। और ट्विटर में ही, ट्विटर में अभी एक नया फीचर, जब से इलॉन मस्क ने इसे ले लिया है, इसमें एक नया मैसेज, नया फीचर है डीएम का। डीएम का मैसेज होता है ना, डायरेक्ट मैसेजेस है, तो इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे कि ये क्या चीज़ है डायरेक्ट मैसेज। और इसके अलावा एक और कंपनी का इसमें जिक्र होगा, signal. Signal भी अगर आप यूज़ करते हो, सारे ऐप हैं ये सारे, इसमें ये देखिए ये tech companies हैं सारी, और tech companies भी हैं और ये ऐप भी हैं। तो अब इस टेक कंपनी ऐप के थ्रू ही चलती हैं, तो signal भी आपका एक ऐप है, और एक कंपनी भी है। और उसके बाद एक है आपका आई मैसेज, आई मैसेज भी आता है, तो वो भी है एक। तो इन सब का ये सारे वो नाम है, कॉमन नाम, जो हम लोग इस पूरी वीडियो में देखेंगे, तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा एक जगह एक नाम और आएगा metadata के बारे में भी, वो भी हम आपको आगे इस, इसी वीडियो में समझाएंगे। तो अब देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि इसमें रिसेंट डेवलपमेंट क्या हुआ है। तो हम लोग रिसेंट डेवलपमेंट को पहले समझते हैं। तो हुआ क्या है कि अभी हाल ही में apple, apple जो है प्लानिंग कर रही है, apple कंपनी जो है वो प्लानिंग कर रही है कि उनके जो डेटा पॉइंट्स हैं उनकी संख्या बढ़ाने के लिए। ये डेटा पॉइंट्स क्या है, देखिए हम लोग जो भी मैसेज भेजते हैं वो कहीं ना कहीं स्टोर होता है एक जगह, एक जगह कंपनी उसको स्टोर करती है। उन कंपनी का बहुत बड़ा एक सर्वर रूम होता है, उसमें सारी चीज़ें स्टोर की जाती हैं। तो यहाँ पे क्या है कि apple क्या कर रही है, इसको बढ़ा रही है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा जो डेटा है उसको एक जगह सुरक्षित स्टोर किया जा सके। तो इसमें ये जो है टोटल चौदह से तेईस कैटेगरी के बीच में है। तो चौदह से तेईस कैटेगरी के बीच में है ये सारी चीज़ें। और इसमें इससे क्या होगा कि एक बार अगर ये डेटा पॉइंट कंपनी बढ़ा लेगी तो इससे इसका जो end to end encryption वाली चीज़ है वो वो सही हो जाएगा, उससे उससे ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा, डेटा ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अब इसमें ट्विटर भी है, ट्विटर भी प्लानिंग कर रहा है। देखिए अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि end to end encryption के बारे में मैंने क्यों नहीं बताया, क्योंकि देखिए मैं पहले थोड़ा रिसेंट डेवलपमेंट बता दूं ताकि आप उससे कनेक्ट हो पाएंगे। जैसे ही मैं जब मैं इस पूरे end to end encryption को मैं ई थ्री लिखूंगा, क्योंकि end to end encryption है तो आप लोग समझ जाएगा कि जब भी मैं ई थ्री लिखूँ तो आप समझ जाएगा कि मैं end to end encryption की बात कर रहा हूँ। तो ये तो इसमें मैं अभी आपको बता रहा हूँ रिसेंट, जिससे कि जब मैं आगे बताऊंगा तो आप उससे ईजिली कनेक्ट कर पाएंगे। तो ट्विटर है, तो ट्विटर में भी, ट्विटर ने भी अभी इलान मस्क, इलॉन मस्क ने भी कहा है कि वो जो डायरेक्ट मैसेज जैसे डीएम्स में भी वो end to end encryption का काफ़ी रोल बढ़ाने वाले हैं, जिससे कि जो मैसेज हैं यूज़र्स के वो काफ़ी हद तक सेफ रहे, उनका डेटा सिक्योर रहे। तो ये सारी चीज़ें हैं। और लेकिन हाँ, अब इसमें government agencies भी इन्वॉल्व हुई हैं और गवर्नमेंट एजेंसीज इससे नाराज़ हैं, वो नहीं चाहती कि बहुत ज़्यादा कंपनियां इसमें काम करें, बहुत ज़्यादा end to end encryption को बहुत बढ़ावा दे। गवर्नमेंट एजेंसीज, मैं ये नहीं कहूँगा कि एकदम खिलाफ है, लेकिन हाँ जैसे कि यूएसए की एजेंसी जो एफबीआई है, तो एफबीआई ने भी इसमें काफ़ी हद तक अपनी मतलब उन्होंने अपने शर्तों को भी इसमें काफ़ी कंडीशंस को उसमें रखा है और क्या क्या चीज़ें वो हम बताएंगे। क्योंकि ये लोग अक्सर क्या एफबीआई में गवर्नमेंट एजेंसीज क्या करती हैं कि अक्सर वो डेटा ट्रैक करती रहती हैं। तो अगर बहुत ज़्यादा कंपनी सिक्योर करके रखेगी तो अब इसमें क्या होगा कि न तो कंपनी के पास एग्जैक्ट मैसेज आपका रहेगा, जो भी मैसेज आप भेज रहे हैं वो इनक्रिप्टेड फॉर्मेट में रहेगा, यानी कोडेड फॉर्मेट में रहेगा, तो वो गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए भी क्रैक करना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए गवर्नमेंट एजेंसी भी नहीं चाहिए, जैसे कि अब गवर्नमेंट एजेंसी इस टाइप की जो भी हैं वो जैसे टेररिज्म को देखती हैं, वुमेन से रिलेटेड जो क्राइम्स होते हैं उनको देखती हैं, और साथ ही साथ जो आपके जो चिल्ड्रन बच्चे होते हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, ये सारी चीज़ें जो है ये कंपनीज देखती हैं। तो भाई गवर्नमेंट एजेंसीज भी अपनी जगह वो भी देखा जाए तो वो भी अपनी जगह ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये अभी रिसेंट डेवलपमेंट सारा चल रहा है इस चीज़ को लेके। अब हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो टॉपिक हमारा क्या था? टॉपिक था हमारा end to end encryption. तो end to end encryption, अब हम लोग देखते हैं कि end to end encryption actual में है क्या। देखिए ये एक कम्युनिकेशन प्रोसेस है। कम्युनिकेशन प्रोसेस है कैसा? कम्युनिकेशन प्रोसेस, कम्युनिकेशन प्रोसेस का मतलब है कि ये दो लोगों के बीच में हो रहा है, तो इसीलिए इसमें एक जगह इंड है और देखिए इसके नाम में ही है end to end, end to end. ये पहला इंड क्या है? जैसे आपने, आपका, आपके पास मोबाइल फ़ोन है, आपने उस मोबाइल फ़ोन से किसी को कोई मैसेज भेजा, तो अब क्या हुआ कि वो मैसेज आगे बढ़ा, वो मैसेज गया तुरंत दूसरे आप जिसको भेज रहे हैं अपने फ्रेंड्स को या कि जिसको भी आप मैसेज कर रहे हैं उसके पास ही गया। तो आपके यहाँ से मैसेज निकला, तो यहाँ से जब ये आप जो आपने जो टाइप किया आपके आपके मोबाइल में तो पूरा मैसेज दिख रहा था, जैसे कि आपने लिखा कि आ, मतलब मुझे I have to I I am going to school, तो अगर आप ये अपने फ्रेंड्स को लिख रहे, ये लिख के भेज रहे हैं, तो आप वो तो मैसेज आपने यहाँ से भेज दिया, लेकिन यहाँ से जब वो मैसेज निकला तो यहीं पे वो कोड फॉर्मेट में हो गया, और यहाँ से वो कोड फॉर्मेट में यहाँ तक पहुँचा, और यहाँ पे वो वो कोड वहाँ से यहाँ पे क्रैक हुआ, और फिर यहाँ से ये आपके फ्रेंड के मोबाइल में आ गया, उसने आपके मैसेज को डिक्रिप्ट किया, अनकोडेड हुआ, और वो ये सारे काम सारी टेक्नोलॉजी के थ्रू हुआ, और आप, आ, आपके फ्रेंड ने आपके मैसेज को एग्जैक्ट पढ़ लिया। तो ये जो इन इस बीच का जो ये प्रोसेस था, जैसे एक इंड ये और एक इंड ये, इन दोनों के बीच का जो प्रोसेस है इसमें ये कोडेड रहा। तो बीच में अगर कोई अगर इसको कोई हैक करने की कोशिश करता है, क्योंकि यहीं पे हैकिंग होती है, कोई मैसेज भेज रहा है तो अक्सर हैकिंग इसी जगह पे होती है, तो ये जो बीच का जो ट्रेवलिंग का जो ये प्रोसेस है ये ये दिखाई नहीं देता। ये सारे टेक्निकल टर्म्स है, मैं आपको इसको एकदम लेमैन टर्म में समझा रहा हूँ, एकदम एकदम मैं इसको आपको एक एकदम एकदम बेसिक से समझा रहा हूँ। तो ये कोडेड फॉर्मेट में होता है, तो ये नहीं, ये कोई नहीं पढ़ पाता। तो टेक कंपनी अगर end to end decryption के प्रोसेस को अगर स्ट्रॉन्ग बना दिया जाएगा, तो ये जो कंपनीज हैं, जिस कंपनी का आप मोबाइल, जैसे ट्विटर आप यूज़ कर रहे हैं, या फिर आप ट्विटर ऐप पे आप मैसेज भेज रहे हैं, या व्हाट्सएप पे भेज रहे हैं, तो ये कंपनीज भी इस डेटा को नहीं पढ़ पाएंगी, क्योंकि देखिए यहाँ आपने यहाँ से भेजा इंक्रिप्टेड था, और फिर यहाँ तक आया, फिर यहाँ से आके फिर आपके उसमें डेटा में इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में सेव हुआ। तो जब कंपनी के पास खुद का जो डेटा है वो इंक्रिप्टेड फॉर्मेट में है, तो इसको इसको कंपनी भी क्रैक नहीं कर पाएगी, मतलब एटलीस्ट ये जो पूरा प्रोसेस है वो इसी पर चलता है। तो ये इसीलिए इसको कहा जाता है end to end encryption. तो ये बहुत ही सिक्योर प्रोसेस होता है। और इसमें क्या होता है कि जो जो ये कोडेड फॉर्मेट में जो क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर, अब देखिए क्लाउड क्या है, क्लाउड यहाँ क्या चीज़ है, क्लाउड वो जगह है जहाँ पे क्लाउड जैसे कि हिंदी में इसको बादल कहते हैं, तो क्लाउड एक्चुअल में क्या है कि ये एक ऐसी चीज़ होती है, इसको इसको शो भी ऐसे ही किया जाता है। क्लाउड का मतलब तो गूगल पे भी होता है, ये ये apple में भी होता है। तो ये क्लाउड क्या है, क्लाउड एक्चुअल में वो जगह होती है जहाँ पे आपका डेटा स्टोर होता है, क्लाउड में आपका डेटा स्टोर होता है। तो क्लाउड की जो सर्विस प्रोवाइड कराई जाती है जहाँ आप डेटा सिक्योर कर सकते हैं, तो उस जगह को क्लाउड कहते हैं। तो क्लाउड आपका जो है सर्विस प्रोवाइडर वो भी, और जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है वो भी आपके डेटा आपके डेटा को क्रैक नहीं कर सकते, और वो नहीं पता लगा सकते कि आपने एग्जैक्ट मैसेज क्या भेजा था। तो इसी से ये प्लेटफॉर्म थोड़ा सिक्योर हो जाता है, और इसीलिए इस पर ज़्यादा बातें अभी चल रही हैं प्रेजेंट में। तो अब इसमें ये जो, क्योंकि इसमें एल्गोरिदम भी यूज़ होता है, तो ये सारी चीज़ें आप समझ गए। और हाँ, इसको क्रैक करने के लिए डिस्क्रिप्शन की होता है, डिस्क्रिप्शन की होता है अगर इसको किसी को क्रैक करना हो तो, और डिस्क्रिप्शन की चाहिए, passcode चाहिए, तो ये सारे सारे टेक्निकल टर्म्स हैं। तो ये सारी चीज़ें चाहिए अगर अगर कोई इसको क्रैक करना चाहता है, क्योंकि और ये और ऐसा नहीं कि ई थ्री अभी नया नया यूज हो रहा है, ई थ्री बहुत पहले से भी यूज किया जा रहा है। और ये कहाँ कहाँ यूज होता था, ये बिजनेस डॉक्यूमेंट्स में यूज़ होता था। जैसे जब बिजनेस डॉक्यूमेंट एक जगह से दूसरी जगह ऑनलाइन ट्रांसफ़र किया जाता था तो वहाँ ये यूज़ होता था। उसके बाद जो है ये फाइनेंशियल डिटेल्स किसी की होती थी तो वहाँ पर भी इसको यूज़ किया जाता था। और उसके बाद जो आपका जो लीगल प्रोसीडिंग होती है, जैसे लीगल जो भी होती है ऑनलाइन, वो उसमें प्रोसीडिंग में काफ़ी काफ़ी हद तक इसको यूज़ किया गया है। और साथ ही साथ जो पर्सनल कन्वर्सेशन है उसमें तो यूज़ होता ही है, और यही मेन आजकल के डेट में सबसे बड़ा कंसर्न यही है, तो पर्सनल कन्वर्सेशन। तो ये चार चीज़ों में ये यूज़ होता है, ई थ्री को डिस्क्रिप्शन ये इसको यूज़ किया जाता है। अब देखिए और आ, ये ई थ्री का और कहाँ यूज़ है, तो ई थ्री को ये ये चार जगह पे ये ये वो जगह, मैंने आपको जो चार पॉइंट बताया कि जहाँ पे ये बिफोर यानी पहले भी, मतलब अर्लियर भी, अर्लियर ये बहुत पहले समय से भी यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। लेकिन अभी क्या है, अभी आज के डेट में अगर हम इसका यूज़ देखेंगे तो इसका यूज़ क्या है, तो इसके यूज़ के बारे में देखें तो आज के डेट में इसका यूज़ है कि जैसे पहले देखिए, सबसे अगर इसमें पूछता है आपसे ना कि end to end encryption का यूज़ कहाँ कहाँ है, एग्जाम में पूछ देता है। तो इसमें देखिए सबसे पहला पॉइंट क्या है, सबसे पहला पॉइंट है कि ये, ये यूज़ किया जाता है सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए। ई थ्री क्यों यूज़ किया जाता है, तो एक वन मिनट, हाँ सॉरी फ्रेंड्स, देखिए ई थ्री यूज़ किया जाता है सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए। तो ई थ्री को यूज़ किया जाता है, पहला देखिए इसका यूज़ क्या है, पहला यूज़ है कि इसका यूज़ सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए किया जाता है कि जिससे कि दो दो लोगों के बीच में कम्युनिकेशन चल रहा है वो सिक्योर रहे। तो इसको क्या था सिक्योर कम्युनिकेशन के लिए पहला इसका यूज़ है। दूसरा, ये हम लोग यूजेस की बातें कर रहे हैं इसकी, तो और पहला तो ये ये यूज़ है इसका। दूसरा जैसे कि जो भी इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप हैं, इंस्टेंट मैसेजिंग यानी कि जैसे जहाँ पे हम लोग पर्सनल कन्वर्सेशन करते हैं ज़्यादातर, तो इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप जैसे आपका ट्विटर है, ट्विटर है, आपका व्हाट्सअप है, एफ बी, आपका इंस्टाग्राम है, आपका गूगल मैसेजेस है और आई मैसेज। तो ये ये सारे जो इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप हैं, तो इन पे ये ये जो सारे पॉपुलर मैसेजिंग ऐप हैं इन पे यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ किया जाता है जिससे कि जो पासवर्ड है और जो प्रोटेक्टेड स्टोर डेटा है वो क्लाउड स्टोरेज में सेफ रहे। तो इसके लिए ये, ये जो भी डेटा आप लोग आपस में आप पर्सनल कन्वर्सेशन कर रहे हैं वो सारे एक जगह सेफ रहे, तो इसके लिए ई थ्री का बहुत बड़ा यूज़ होता है, जिससे कि डेटा एक सिक्योर फॉर्मेट में एक जगह सेव रहे, जिससे कि उसको कोई भी डिक्रिप्ट ना कर पाए, क्योंकि उसको डिक्रिप्ट करने के लिए decryption keys चाहिए जो कि जो कि सिर्फ ऐसा कंपनीज कहती है कि उनके पास भी नहीं है, लेकिन एक्चुअल में कंपनीज के पास उसका डेटा होता है, लेकिन वो उसको नहीं देख सकती, क्योंकि अगर ऐसा वो करती हैं तो ये, ये डेटा ब्रीच में आ जाएगा। तो ये डेटा ब्रीच होता है तो उसमें आ जाता है, आ जाती है चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब देखिए इसमें अभी हाल ही में देखिए डेटा ब्रीच का बात, डेटा ब्रीच क्या होता है? डेटा ब्रीच होता है कि जैसे आपके कोई डेटा लीक हो जाए, आपने किसी चीज़ को, आपने जैसे कंपनी ने कहा कि आपके डेटा को हम सिक्योर करके रखे हैं, लेकिन क्या हुआ कि वो सारे डेटा लीक हो गए, तो वहाँ पे लीक हो गया, वो बाहर भी लोग जान गए, लोगों के लोगों के पास आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आ गई, तो ये डेटा ब्रीच के अंतर्गत आ जाता है। तो डेटा ब्रीच में अभी देखिए ट्वेंटी, तो ये डेटा ब्रीच बहुत बड़ा इस समय कंसर्न है, क्योंकि ट्वेंटी थर्टीन से लेकर ट्वेंटी वन तक, मतलब 2013 से लेकर 2021 तक के बीच में थ्री टाइम्स क्राइम बढ़ा है। थ्री टाइम्स का, थ्री टाइम्स का मतलब ये मिलियंस में है, तो मिलियंस में क्राइम बढ़ा है कि जिसमें कि डेटा की ब्रीच होने की, डेटा की चोरी होने की खबरें आई हैं, तो इसीलिए ये थोड़ा सा कंसर्न का विषय होता है। और देखते हैं इसका, तो अगर अगर ई थ्री प्रोसेस को स्ट्रांग बना दिया जाएगा तो इससे क्या होगा कि ये डेटा के ऊपर एक स्ट्रांग लेयर प्रोटेक्शन होगा, तो स्ट्रांग लेयर का प्रोटेक्शन हो जाएगा जिससे कि उसको ब्रीच करना आसान नहीं होगा। तो इसीलिए कंपनीज का इसमें ये मेन कंसर्न है। अब जो ये जो प्रोसेस है कंपनीज के लिए वो डेटा को स्टोर, डेट कंपनी अगर इसको, इसको जो कंपनी ई थ्री प्रोसेस को ठीक तरीके से अप्लाई कर लेती है अपने, अपने डेटा सेंटर में, तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स जो होते हैं उनके, उनकी संख्या काफ़ी बढ़ेगी। क्योंकि अगर आपको भी पता है कि आपका डेटा, कि मैं इस, मान लीजिए आपको पता है कि मैं ट्विटर पे बात कर रहा हूँ, ट्विटर क्योंकि इलान मस्क अभी ने, उन्होंने इसको परचेस कर लिया है, तो अगर ट्विटर पर मैं काम कर रहा हूँ और मेरा डेटा एक जगह सिक्योर है तो आपको भी, आप, आप भी सोचेंगे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा मैं ट्विटर ही यूज़ करूँ, मैं अपने, आप भी अपने दोस्तों से कहेंगे कि ट्विटर ही यूज़ करो, जिससे कि आपकी जो भी कन्वर्सेशन हो वो सारी उसमें हो, जिससे कि आप खुल के बात कर सकें। तो ये चीज़ इसीलिए कंपनीज का मेन कंसर्न है कि जिसका आ, आने वाले फ्यूचर में भी अगर इसका स्कोप देखा जाए तो यही रहेगा, यही रहेगा कि जिसका end to end encryption code काफ़ी मजबूत होगा उसको उसका ज़्यादा से ज़्यादा उसके ऐप को लोग यूज़ करेंगे, उसके सर्विस प्रोवाइडर, वो सर्विस प्रोवाइडर काफ़ी काफ़ी बड़े ग्रुप को डोमिनेट करेगा। जैसे आज के डेट में एक समय में ऐप भी नहीं किया था और अभी भी आज इंस्टा और बाकी सारी चीज़ें, गूगल मैसेजेस, गूगल मीट, अभी जो तमाम चीज़ें चल रही हैं, तो उस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र्स इनके पास होंगे। तो इसलिए encryption ये बहुत कंपनीज के लिए बहुत बड़ा कंसर्न है। अब देखिए यहाँ पे क्या है ना कि जो government agencies हैं, अब देखिए ई थ्री, ई थ्री जो होता है, ई थ्री का अब अगर नॉर्मल हम लोग अपनी बात करें तो ये तो हमने बता दिया आपको पूरा कि ई थ्री का यूज़ क्या क्या है। लेकिन अगर हम यूज़र्स की बात करें तो यूज़र्स क्या चाहते हैं, यूज़र्स यही चाहते हैं कि भाई उनके जो डेटा वो सेफ रहे। और दूसरी चीज़ ये है कि जो डेटा जो कि स्टोर किया जा रहा है कंपनी में, वो ये कंपनी देखिए, कंपनी का इसमें एक चीज़, एक, एक यहाँ पे जो आपको जानने की, जानने वाली चीज़ है कि end to end encryption में क्या है, ये आपके metadata को प्रोटेक्ट नहीं करता है। जैसे मैंने आपको अभी बताया था कि जैसे एक जगह से end to end मैंने बताया ना कि यहाँ से डेटा जाता है यहाँ पे और ये बीच में कोडेड रहता है, तो ये, ये लेकिन इसमें metadata को, metadata ओपन रहता है, ये, ये, ये end to end encryption के अंतर्गत नहीं आता है। अब आप सोच रहे होंगे metadata क्या होता है, तो मैं बताता हूँ आपको। देखिए metadata क्या होता है, तो metadata का मतलब ये होता है बेसिकली इसमें तीन चीज़ें आती हैं। पहला कि जब आपने मैसेज, जब किसी ने, किसी को आपने मैसेज भेजा तो कब भेजा था, तो वो जो टाइम होता है आपके मैसेज का वो आ जाता है। दूसरा डेट क्या है, डेट आ जाती है, डेट पता चल जाती है। और तीसरा कि आपको ये पता, वो कंपनी को ये पता लग जाएगा कि किसके और किसके बीच में भेजा गया है। जैसे मान लीजिए ए से बी को भेजा गया है, तो ए से बी के बीच में जा रहा है ये मैसेज, तो कंपनी को पता है कि ए ने भेजा है आपका नाम, और जिसको आपने भेजा है उसका नाम पता है। तो कंपनी तीन चीज़ों के बारे में जानती है। ये, ये, ये ई थ्री के अंदर metadata प्रोटेक्ट नहीं होता है। तो ई थ्री में क्या metadata क्या है, metadata जब भी आप लोग कहीं metadata टर्म्स में तो आप समझ जाइएगा इसमें टाइम का जिक्र हो रहा है, डेट आ रहा है, और साथ ही साथ किन दो लोगों के बीच में कम्युनिकेशन हो रहा है उसके बारे में आ रहा है ये चीज़। तो ये आप उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पे अब एक, अब government agencies की बात करते हैं, अपने, अपने लास्ट पड़ाव पे आते हैं। तो government agencies की बात करते हैं कि गवर्नमेंट एजेंसी इस समय काफ़ी इससे नाराज़ हैं इन चीज़ों को लेके, और गवर्नमेंट एजेंसीज इसमें काफ़ी चेंजेस भी चाहती हैं। वो नहीं चाहती कि इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ई थ्री स्ट्रॉन्ग हो जाए, जैसे कि जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ या वुमेन और वुमेन ट्रैफिकिंग होती है या चाइल्ड ट्रैफिकिंग होती है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, उसको जितने भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो रही हैं उस पर government agencies नज़र रखती हैं। तो वो नहीं चाहते कि बहुत ज़्यादा सिक्योर हो जाए, जैसे कि कंपनीज को भी डेटा लोगों को पढ़ने में काफ़ी दिक्कत हो। लेकिन देखिए इसका जिसका यूज़ भी होता है, किसी चीज़ का एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी है। तो वही चीज़ अब हम लोग अब हम लोग यहाँ पे ये समझेंगे कि government agencies का यहाँ क्या पॉइंट है। तो देखिए देखिए गवर्नमेंट ने क्या किया है, गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट चाहती है कि मतलब ये जो स्कीम्स हैं जो अभी पहले भी बनाई जा चुकी हैं, जो encryption स्कीम पहले पहले भी क्रिएट की जा चुकी हैं, तो गवर्नमेंट चाहती है कि encryption स्कीम्स जो हैं, law law on encryption scheme, तो इसमें गवर्नमेंट चाहती है कि ये तो गवर्नमेंट का भी इसमें इसमें यकीन है कि हाँ चलो ये भाई इसमें कुछ नियम कानून होने चाहिए encryption स्कीम के ना, लॉ ऑन encryption स्कीम पहले भी एक बन चुकी है गवर्नमेंट की तरफ से। तो इसमें ये इस तरह इसमें चाहती है कि जिससे कि एक्सेस जो भी एक्सेस किया जा रहा है वो उस उससे गवर्नमेंट का जितना काम हो गवर्नमेंट उतना काम उससे ईजिली कर सके, और ये एक लीगल ऑर्डर में लीगल ऑर्डर के तहत ही चलता है। तो ये चीज़ है। अब गवर्नमेंट क्या चाहती है इसमें, देखिए गवर्नमेंट का अटेम्प्ट क्या होता है, गवर्नमेंट का अटेम्प्ट होता है कि वो जो भी इंक्रिप्टेड डेटा होता है वो पढ़ सके लोगों का। तो इंक्रिप्टेड डेटा अगर वो पढ़ सकेगी तो इससे क्या, अब अगर इंक्रिप्टेड पढ़ सके, अगर अगर कंपनीज बहुत ज़्यादा ई थ्री स्ट्रॉन्ग अपने इन टू एंड encryption के की को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लेंगी तो ये गवर्नमेंट की एजेंसीज के लिए बहुत बड़ा एक रेजिस्टेंस का काम करेगा ये। तो ये रेजिस्टेंस ना आए और वो अपना काम फ्रीली कर पाए, इसलिए government agencies चा, चा, नहीं चाहती है कि बहुत ज़्यादा ये E to E E to end to end encryption बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो। अगर अगर देखा जाए इसमें एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको एग्जाम्पल भी दे दे रहा हूँ उसका, तो अभी हाल ही में क्या हुआ था कि ट्वेंटी नाइनटीन की अगर मैं बात करूँ तो ट्वेंटी नाइनटीन में यूएस और यूके और ऑस्ट्रेलिया, ये तीन देखिए इंपॉर्टेंट देश हैं। तो ये ये तीन लोग, ये तीन ऐसे देश हैं जिन्होंने प्लान किया था, इन्होंने इन्होंने फोर्स करने की कोशिश की थी, मतलब प्रेशराइज करने की कोशिश की थी किसको, Facebook को। इन्होंने Facebook को काफ़ी हद तक प्रेशराइज करने की, इसका उस समय काफ़ी चर्चा में भी ये न्यूज़ थी। तो ये Facebook को प्रेशराइज करने की कोशिश की थी जिससे कि वो उनके डेटा को पढ़ सके बैकडोर से। तो ये लोग ये लोग बैकडोर एंट्री चाह रहे थे, बैकडोर मतलब आपके डेटा में बैकडोर एंट्री वो चाहते थे कि Facebook उनको वो बैकडोर एंट्री दे दे जिससे कि वो किसी के भी मैसेज को ईजिली पढ़ पाए। लेकिन ऐसा मतलब ऐसा नहीं हुआ उस समय, लेकिन ये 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 अटेम्प्ट गवर्नमेंट एजेंसी की तरफ से किया जा चुका है। और अगर देखा जाए तो ट्वेंटी एटीन में भी, ट्वेंटी एटीन में ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया ने भी ये एक अटेम्प्ट, ऑस्ट्रेलिया ने भी एक एक लॉ पास किया था, किसके ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर और Facebook पर। ये जो मैं लिख रहा हूँ उसको आप लोग याद रखिएगा। तो Facebook के ऊपर, तो ये मैंने अभी लिख दिया यहाँ पे। तो व्हाट्सएप और Facebook के ऊपर इन्होंने एक लॉ पास किया हुआ था, लेजिस्लेशन इन्होंने पास किया था, जिससे कि इनका इनका जो जो इनका लॉजिक था वो ये था कि टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को रोकना चाहते हैं, जो कि काफ़ी उस समय बढ़ा हुआ था वहाँ पे टेररिस्ट एक्टिविटी, और जो बाकी के जो सीरियस क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं, सीरियस क्रिमिनल ऑफेंसेस, तो उसको रोकने के लिए इनका जो मेन कंसर्न था। तो एक टेररिस्ट एक्टिविटीज़, दूसरा सीरियल क्रिमिनल ऑफेंसेज हैं, उनको रोकने के लिए इन्होंने लॉ बनाया हुआ था। तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताया कि सारा, सारा जो end to end encryption का प्रोसेस है सारा यही है कि बेसिकली इसमें कुछ खास कुछ है नहीं। जब मैंने आपको जितना आ, मैंने काफ़ी कुछ इसमें आपको बता दिया, आपको उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर फिर भी नहीं समझ में आई होंगी तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, आप हम आपके कमेंट का जवाब जरूर देंगे। और वीडियो कैसी लगी ये भी हमें बताइएगा। तो end to end encryption total यही चीज़ है। अगर मैंने जितने पॉइंट बताए, अगर उतना पॉइंट आपको पता है, आपको याद है, तो उससे बाहर से क्वेश्चन एंड टू एंड से नहीं आएगा। तो अगर आपको और भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जिससे इस तरह के हमारे कंटेंट मिल सके। UPSC, SSC, library science और ugc net social work, अगर ये, ये इन चीज़ों से आप इन्वॉल्व इन, इस, इन चारों चीज़ों में आप किसी तरह से इन्वॉल्व या करियर बनाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे कि और बेल आइकन को भी हिट कीजिएगा, जिससे कि इस तरह की जो भी नई वीडियो हो वो आपको मिल सके। और।